हैं तो वे जल्दी जर्मिनेट होते हैं और घर के धनिए से यदि हम लगाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा लंबा टाइम लग जाता है। तो आज जो तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल अलग तरीका है दोस्तों। मैंने यहाँ पर अपने घर का ही जो धनिया होता मसालेदान में वही लिया है। बहुत ज़्यादा पुराना धनिया आपको नहीं लेना है, क्योंकि कई बार बीज बहुत ज़्यादा पुराने होते हैं दोस्तों, तो फिर इन्हें उगने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है या फिर सीड्स अच्छे से नहीं उगते हैं। तो आज मैं जो आपको तरीका बता रही हूँ, इसमें मैं इन धनिए के सभी दानों को, सभी बीजों को स्प्राउट करूँगी, अंकुरित करूँगी। तो अंकुरित करके जब हम धनिए के बीजों को लगाते हैं तो 100% जो सीड्स हैं वो दो से तीन दिन में ही बहुत अच्छी तरह से बढ़ने लगते हैं, पौधे बन जाते हैं। एक पतला सा कॉटन का कपड़ा ले लिया है जिसमें मैंने धनिए के दानों को डाल दिया। एक मुट्ठी धनिए के बीज लिए हैं, धनिए के दाने लिए हैं और इसकी बनाना आप हमें पोटली। पोटली बनाने से पहले आपको धनिए के बीजों को खूब अच्छी तरह से पानी से गीला कर लेना है। कपड़े को भी आप पानी से अच्छी तरह से गीला कर लें, क्योंकि हम इसे स्प्राउट करने रख रहे हैं, अंकुरित करने रख रहे हैं। तो दोस्तों अंकुरित करने के तो वैसे दो से तीन तरीके हैं, तीनों तरीके मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस तरह से बढ़िया अच्छा कपड़े की पोटली बना लें, कपड़े की पोटली को बढ़िया अच्छा तर कर लें, पानी से गीला कर लें। अब आप चाहें तो इस कपड़े की पोटली को किसी भी गमले की मिट्टी के अंदर डाल दें, मिट्टी में डाल दें आप इसे। दो से तीन दिन में ही ये जो धनिए के बीज हैं स्प्राउट हो जाएँगे। और अभी तो बारिश का सीजन है, केवल दो दिन में स्प्राउट हो जाएँगे। मिट्टी नहीं है तो आप जो कोकोपिट होता है ना दोस्तों, कोकोपिट में भी आप इन धनिए के बीजों को डाल सकते हैं। तो दो से तीन दिन में ही धनिए के बीज हमारे बढ़िया अच्छे अंकुरित हो जाएँगे। तो ये देखिए, इस गमले में मैंने कोकोपिट भर के रखा है और इसमें इस कपड़े की पोटली को डाल दिया है और ऊपर से वापस कोकोपिट से आप इसे कवर कर दें। मिट्टी में कर सकते हैं ये काम, कोकोपिट में कर सकते हैं या फिर रेत, रेत, बालू रेत जो कि हम कंस्ट्रक्शन के काम में आती, बस वही सैंड आपको लेना है। तीनों में से एक चीज लें और उसे किसी गमले में डालें और इस पोटली को रेत के अंदर रखें, मिट्टी के अंदर रखें या फिर कोकोपिट के अंदर रखें। तो यहाँ पर मैंने कोकोपिट लिया है। कोकोपिट पौधों के लिए बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, नारियल के छिलकों से बनाया जाता है। इस गमले में कोकोपिट भरा है, पोटली अंदर डाल दी है और वापस कोकोपिट से कवर कर दिया है। खूब अच्छी तरह से पानी स्प्रिंकल कर दें। दो दिन के अंदर ही जो धनिए के बीज हैं सभी स्प्राउट हो जाएँगे। और जब स्प्राउट किए हुए बीजों को हम मिट्टी में डालते हैं तो पौधे आने में दो से तीन दिन का ही टाइम लगता है। तो बहुत ही जल्दी उगने वाला धनिया उगाने का ये तरीका है। तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों, पूरा दो दिन हो गया, दूसरे दिन शाम की शूटिंग है। अब आपको मैं दिखा रही हूँ, धनिए की पोटली खोलकर हम देखते हैं। और यही काम आप मिट्टी में कर सकते हैं, यदि कोकोपिट नहीं है आप रेत में भी यह काम कर सकते हैं। तो इस पोटली को निकाल कर देखते हैं। थोड़ा गठान मैंने टाइट लगा दी थी कि धनिए के बीज इधर उधर हिलने ना पाए।
कई बार हम मिट्टी में जब डायरेक्ट धनिए के बीज डालते हैं ना दोस्तों तो वो ठीक तरह से उगते नहीं हैं। ये देखिए, अरे वाह, बहुत बढ़िया दोस्तों, आप देख सकते हैं धनिए के जो बीज हैं, हमारे सभी बीज बहुत अच्छी तरह से अंकुरित हो गए हैं। शायद आपने ऐसा कभी देखा नहीं होगा, धनिए के स्प्राउट्स बहुत कम लोग कर पाते हैं या स्प्राउट वाले से पौधे बहुत कम लोग लगा पाते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही सक्सेसफुली हमने धनिए के बीजों को स्प्राउट कर लिया है, अंकुरित कर लिया है। सभी में से छोटे-छोटे से स्प्राउट आ गए हैं और कहीं-कहीं से तो हरी लीव्स भी मुझे दिखाई दे रही, हरापन भी इन धनिए के बीजों से दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब इसे हम लगाते हैं। तो इसी तरह से मैंने दो से तीन पोटली तैयार कर ली थी दोस्तों। एक पोटली आपको दिखाई है कोकोपीट वाली, आप रेत में, मिट्टी में, किसी में भी ये पोटली तैयार कर लें, मतलब धनिए के स्प्राउट तैयार कर लें। और इस स्प्राउट को मैं दो तीन जगह अलग-अलग जगह लगाऊंगी दोस्तों। सभी का अपडेट आपके साथ शेयर करूंगी कि किस तरह से मेरे पौधे बढ़ रहे हैं। तो थोड़ा पानी मैंने इसलिए डाला है ताकि आपको मैं बहुत क्लियर दिखा सकूं कि धनिए के बीज अंकुरित होने के बाद देखिए कैसे दिख रहे हैं, कितने क्लियर आपको स्प्राउट समझ में आ रहे हैं। थोड़ा सा कोकोपीट लग गया है इसलिए इसमें थोड़ा सा आपको कालापन दिखाई दे रहा है, ये देखिए। और इन अंकुरित धनिए के बीजों से जब आप पौधे लगाना चाहेंगे, धनिया उगाना चाहेंगे दोस्तों, तो 100% आपको रिजल्ट मिलेगा। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है, शायद आप लोगों को मेरा ये तरीका बहुत पसंद आए। और घर पर हरा धनिया हमें ज़रूर लगाना चाहिए ताकि हमें जब भी ज़रूरत है, चाहे सब्जी में, दाल में, चटनी में, हम थोड़ा सा धनिया अपने घर से तुरंत ही तोड़ लें। और इन बीजों को मैंने खूब अच्छी तरह से पहले पानी से धो दिया है ताकि बहुत अच्छी क्लियर आपको दिखा सकूं। तो ये टेरेस पर बगिया बनाई है दोस्तों, जिसके वीडियो मैंने शेयर किए हैं। बेसिल लगाया है यहाँ पर, मैंने ब्रोकली लगाया है दोस्तों, और साथ ही साथ गिलोय का पौधा लगाया है और बहुत सारे पौधे लगाए हैं। तो कुछ बीज मैंने आठ दस बीज यहाँ डाल दिए हैं, तो दोनों बगिया में डाल रही हूँ दोस्तों। और जो मैंने टेरेस पर बगिया लगाई है उसके मैंने कम से कम तीन से चार वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। ये लेमन ग्रास भी इस बगिया पे लगाई है। बहुत छोटी सी जगह पर हमने अपने हाथों से ही इसे बनाया है। टेरिस पर ईंटों से क्यारी बना दी है। अरबी के पत्ते देख सकते हैं। तो जहां जहां मुझे थोड़ी थोड़ी सी जगह दिख रही है, मैंने इन धनिए के बीजों को जो स्प्राउट हो चुके हैं खूब अच्छी तरह से स्प्रिंकल कर दिया है। रिजल्ट आप देख सकते हैं दोस्तों, मुश्किल से तीन से चार दिन के बाद ही पौधे आ जाएंगे। ये तो कम से कम पाँच से छः दिन के बाद की शूटिंग है। पौधे मेरे थोड़े-थोड़े से बड़े होने लगे हैं। आपको लग रहा होगा अरे ये तो धनिए के पत्ते नहीं हैं, परंतु धनिए की जो ट्रू लीव्स होती हैं दोस्तों, उन्हें उगने में कम से कम दस दिन का टाइम लगता है। शुरू में जब स्टार्टिंग में धनिए के पत्तियाँ ऐसे ही दिखाई देती हैं, आपको एक पौधा उखाड़ कर दिखाती हूँ कि इस पौधे में आपको एक धनिए की जो ये देखिए, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बिल्कुल धनिए की ट्रू लीव्स आपको दिखाई दे रही। बाकी की जो दो पत्तियां हैं वो भी ट्रू लीव्स में कन्वर्ट नहीं हुई हैं। तो जब आप खुद लगाएंगे ना घर पर धनिया, तो आपको खुद को इसका एक्सपीरियंस हो जाएगा। स्टार्टिंग में धनिया की पत्तियां ऐसे ही दिखती हैं और आठ दस दिन बाद इनकी सही की जो वास्तविक पत्तियां होती हैं, जो शेप होता है वह आने लगता है, ओरिजिनल शेप आने लगता है।
तो ये बहुत बढ़िया तरीका है, आप चाहें तो थोड़े ज़्यादा।